जी हाँ, अगर आप भी सोने अत्वा चांदी के गैने खरिदने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपके लिए बड़ी खुस कबरी है। जी हाँ, चांदी के दाम में अच्ची खासी गिरावट देखने को मिली है, और सोने के दाम में गिरावट का दोर जारी है। तो आईए जानते हैं कि बारत के सराफा बजार में सोने बाच चांदी का क्या बाव चल रहा है आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी से गुजारिस है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और नीचे दियागे सब्सक्राइब का पटेंट जरू दबाईएगा जिसे कि आपको रोज सोने और चांदी के ताजा और सटिक दाम की जानकारी मिल पाएगी और दोस्तों आपका एक लाइक करना ही हमारी मेहनत का फल होता है जो कि हमें प्रोत साहित करता है तो यहाँ पर चांदी के दाम में गिरावट आईए गिरावट के बाद में चांदी के दाम कुछ इस प्रकार से है प्रती 1 ग्राम का 69 रुपए प्रती 8 ग्राम का 552 रुपए प्रती 10 ग्राम का 690 रुपए प्रती 100 ग्राम का 6900 रुपए और प्रती किलो ग्राम का 69 रुपए आज का चांदी का दाम हो चुका है चांदी के दाम में आज 1000 रुपए प्रती किलोग्राम की गिरावट देखने को मिली है लगातार पिछले दो दिनों से चांदी के दाम में गिरावट का दोर जारी है आगे भी इसमें गिरावट का दोर जारी रह सकता है तो 49,390 रुपए पर 18 करेट सोने का दाम प्रती 10 ग्राम के नुसार चल रहा है इसे के साथ मैं 22 करेट के नुसार सोने के दाम की बात करें तो 1 ग्राम का 4,815 रुपए प्रती 8 ग्राम का 38,520 रुपए प्रती 10 ग्राम का 48,150 रुपए और प्रती 100 ग्राम का 4,81,500 रुपए 22 केरेट सोने का आज का दाम हो चुका है सोने की जितने भी गेने होते हैं वे 22 केरेट में ही बनते हैं इसलिए अगर आप सोने के गेने बनवाते हैं तो 22 केरेट के नुसार ये दाम आपको ध्यान में रखना चाहिए चलिए तो 24 केरेट सोने का दाम जानने से पहले आपके लिए एक चोटा सा जिक्के का प्रशना है कि पाख़डा नागल बांध कौन सी नदी पर है और इसके विकल्प है गंगा यमुना सतलज या कावेरी आपको इसका जबाब नीचे कमेंट करके बताना है वही दोस्तो 24 केरेट प्योर सोने के दाम की बात करें तो कुछ इस प्रकार से है प्रती 1 ग्राम का 5252 रुपए प्रती 8 ग्राम का 42,016 रुपए प्रती 10 ग्राम का 52,520 रुपए और प्रती 100 ग्राम का 5,25,200 रुपए 24 केरेट सुध सोने का दाम हो जाए